नमस्कार सभी दर्शकों का एक बार फिर से, जो कि आज हम आपके सामने लेकर आ चुके हैं एक खास ही लोकेशन पे बने हुए मकान की जानकारी। इस मकान के बारे में हम आपको पूरी डिटेल देने वाले हैं, तो वीडियो को छोड़ के आपको कहीं नहीं जाना है, पूरी जानकारी आपको हम इसी वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियोस को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम और स्टूडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिलेगी। और आप लोग दोस्तों सोच रहे हैं कि मेरा खर्चा यूट्यूब चैनल के माध्यम से चलता है, दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे पास एक किराने की दुकान है, मैं सारा खर्चा अपना परिवार उसी दुकान से ही चलाता हूँ। मेरा यूट्यूब पे आने का मकसद यही रहा है कि मैं अपने इंडिया का नहीं लेकिन अपने एक छोटे से शहर का सबसे बेस्ट यूट्यूबर बन के रहूँगा, यही मेरा लक्ष्य है। इसलिए मैं यूट्यूब पे बहुत सालों से काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है, लेकिन अभी तक हमारे चैनल पे अभी तक एक लाख सब्सक्राइब पूरे नहीं किए हैं। तो आप सभी से मैं एक ही बात बोलूँगा कि दोस्तों अगर आप मेरा ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार के सस्ते से सस्ते बने हुए मकानों की जानकारी सबसे पहले देंगे और मकानों को आप खरीदोगे और आप मेरा नाम भी लोगे, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो के नीचे आपको लिखा लिखा दिखाई दे रहा होगा सब्सक्राइब, इस पर क्लिक करके आपको एक छोटी सी घंटी मिल जाती है, इस पर क्लिक कर लीजिए। जो भी नोटिफिकेशन आएगी वो सबसे पहले आपको मिलेगी। ये सारा कुछ फ्री में होता है और हम आप सभी को बिल्कुल फ्री में सेवाएं लेकर आते रहते हैं। तो बता देते हैं इस मकान के बारे में पूरी डिटेल, जो कि आपको मकान दिखाया जा रहा है। ये 2000 स्क्वायर फुट में बना हुआ मकान है और ये मकान आपको सबसे पहले ही बता देते हैं, ये मकान कॉर्नर का है। बात करते हैं इसमें कमरे की, तो इसमें आपको पांच बेडरूम मिल जाते हैं। जी हाँ, इसमें आपको पांच बेडरूम मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे इसमें बेडरूम आपको देखने को मिलेंगे। और हम आपको इन बेडरूमों की चौड़ाई भी बता देते हैं। इस बेडरूम की जो चौड़ाई इसमें आपको मिलेंगे पाँच। ये कमरे की जो है चौड़ाई काफ़ी अच्छी है, दो की सेम सेम रखी गई है चौड़ाई, और ये कमरा है छोटा और ये कमरा उससे भी छोटा इसमें आपको मिल जाता है। बात कर लेते हैं बाथरूम की, तो इसमें आपको तीन बाथरूम मिल जाते हैं। इस मकान में आपको जो मिलेंगे, ये बाथरूम की जो इसमें रास्ता है बहुत ही अच्छा है और हम आपको फ्रंट साइड में रास्ते भी बता देते हैं। इसके जो जस्ट साइड से आपको रास्ता देखने को मिलेगा, ये आपको आरसीसी रास्ता देखने को मिल जाता है। इसके जस्ट साइड से जो आपको रास्ता मिलेगा इस मकान के जस्ट साइड से, ये आपको आरसीसी रास्ता मिल जाता है। इस आरसीसी रास्ते की चौड़ाई हम आपको बता देते हैं कि आप इसमें कितनी चौड़ाई आपको देखने को मिल जाती है। इसके जो जस्ट साइड से आपको रास्ता मिलेगा, इसकी चौड़ाई लगभग 25 मीटर से काफ़ी अधिक है। और बात कर लेते हैं लाइट की, तो लाइट इस मकान से लगभग आपको दो किलोमीटर की दूरी चल के मिल रही है। जी हाँ, जो यहाँ पे लाइट आपको मिल रही है, दो किलोमीटर की दूरी चल के आपको ये लाइट मिल रही है। और बात करते हैं एलटी की, तो एलटी की आपको पास में ही मिलेगी। अगर आपको ग्यारह हज़ार वोल्टेज की लाइट प्राप्त करनी है तो आपको दो किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको लाना पड़ेगा। और बात कर लेते हैं एलटी की, एलटी की मात्रा आपको 200 मीटर की दूरी पर चल के आपको यहाँ पे लाइट मिल रही है। और इस मकान में आपको ऑलरेडी लाइट मिल रही है, जो कि आपको देख ही सकते हैं इसमें अभी तक लाइट लगी हुई है और इसमें लाइट प्रॉपर आपको मिलेगी, 24 घंटे मिलेगी। बात कर लेते हैं वाटर लेवल की, तो मैं आपको वाटर लेवल की भी जानकारी दे देते हैं। अगर आप इसमें समरसेबल या नल या पानी से अनरिलेटेड चीज़ें लगवाते हैं इसमें, तो मैं आपको वाटर लेवल की भी जानकारी दे देते हैं। यहाँ का वाटर लेवल कितने फुट पे मिल जाता है। यहाँ की बात करें तो वाटर लेवल की, तो 175 फुट पे यहाँ का वाटर लेवल आपको मिल जाता है। और मैंने ये जो आपको मकान के जेट साइड से दिखाया गया है था अभी, इसके जेट साइड में मैंने जानकारी प्राप्त किया तो इन्होंने 175 फुट पे अपना समरसेबल लगाया हुआ है। तो अगर आप भी इसमें समरसेबल लगाना चाहेंगे तो 175 फुट पे आपको यहाँ का वाटर लेवल मिल जाता है। काफ़ी बहुत ही सुंदर लोकेशन पे ये बना Hua Makan उपलब्ध है। और हम आपको इसका करेक्ट लोकेशन भी बता देते हैं कि ये बना Hua Makan आपको कहाँ पे मिल जाता है। ज़िले की बात कर लेते हैं तो इसका ज़िला जो लग रहा है सोलान है। जी हाँ, इसका जो सोलान ज़िला है और इसका जो बद्दी है, जी हाँ, सोलान में आपको बद्दी मिलेगा। इस बद्दी में ये बना Hua Makan bikau hai. जी हाँ, बद्दी में ये आपको मिलेगा मकान सिर्फ और सिर्फ कम कीमत में। बद्दी में मोहल्ला मिलेगा जिसका नाम है वर्धमान। वर्धमान में आपको ये बना Hua Makan मिल जाता है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसका स्टेट हम आपको बता देते हैं। स्टेट की बात कर लेते हैं तो स्टेट इसका है हिमाचल प्रदेश। जी हाँ, इसका हिमाचल प्रदेश में आपको ये बना Hua Makan मिल जाता है। तो अगर आपको इस लोकेशन को छोड़कर किसी अन्य लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान को खरीदना चाहते हैं, किस रेट में खरीदना चाहते हैं, उसकी कीमत क्या होना चाहिए और उसका लोकेशन क्या होना चाहिए।
ये सारा कुछ आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि हमारे चैनल के माध्यम के द्वारा आपको बिल्कुल फ्री में जानकारी दी जाएगी, जो वहाँ की bikau ज़मीनों की जानकारी होगी और या फिर मकानों की जानकारी होगी। तो कीमत एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं इस मकान की। ये बना Hua Makan आपको मिलेगा 20 लाख रुपए का पूरा मकान आपको मिल जाता है, जो कि आपको इसमें किसी भी तरह का आपको विवाद देखने को नहीं मिलता है। जी हाँ, ये बना Hua Makan आपको 20 लाख रुपए में मिल जाता है, जो कि आपको इस मकान में किसी भी तरह का आपको विवाद देखने को नहीं मिलेगा। तो कीमत तो बहुत इसकी ज़बरदस्त है। और बात कर लेते हैं इस ज़मीन बेचने वाले मालिक का नाम, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये बना Hua Makan आपको किसके नाम से मिल जाता है। ये आपको मिलेगा अतुल कुमार के नाम से ये बना Hua Makan पूरा मिलेगा, जो कि इनकी कास्ट हम आपको बता देते हैं। इनकी कास्ट एस की है, जो कि आपको किसी भी तरह का आपको विवाद इस मकान के बारे में देखने को नहीं मिलता है। तो मालिक का मोबाइल नंबर आप नोट कर सकते हैं। मालिक का मोबाइल नंबर है nine seven two seven four शून्य वन नाइन टू। ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। जो कि आपको इसमें बातें नहीं बताई गई हैं, ये बातें आप मालिक से पूछ सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे आपको दिख रहे लाल बटन से जाकर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इसी प्रकार के सस्ते से सस्ते बने हुए मकानों की जानकारी आपको मिले। तो अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान को बेचना चाहते हैं तो अपनी मकान की वीडियो बनाकर हमारे नंबर पे भेज सकते हैं। मेरा नंबर पाने के लिए वीडियो के नीचे आपको कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपकी वीडियो अपने चैनल पे बिल्कुल फ्री में अपलोड करूँगा।